यह देखे दोस्तों क्या ही गजब की कैपेचीनो बनी है एकदम जबरदास घर में बनी है मिंटों के अंदर हमने बनाई है यह मेशन जार में जो कि मल्टी परपस जा रहा है इसी में हमने अपनी कॉफी को शेक किया था और इसी में हमने यह बनाई है गजब की लाजवाब ब देखिए आप उपर से क्या ही गजब की बनी है हमारी यह चापशिआ अठीची नौग वीडियो कितना असान पड़ और घर में जानीक बनाने के लिए दोस्तों कपेची नौग बनाने के लिए हम बहुत यह असान दिखा रहे हैं आपको हमने लिए एक मेसं जार उसके अंदर डाल रहे हैं हम ये एक प्लस एक और दो टेबल स्पून इंस्टेंट कॉफी साथी साथ जा रहा है ये दो टेबल स्पून चीनी चीनी आप अपने हिसाब से डालिए और डाल रहे हैं हम इसके अंदर हलका सा बॉयल पानी दो टेबल स्पून इन सब चीज़ों को आप मिक्स कर दीजिए अच्छी तरीके से धकन करिए बंद और इसको करना शुरू करिए शेक इसका कलर हो जाएगा चेंज इतनी देर तक आपको शेक करना है तो ये देखिए दोस्तों शेक करते करते इसका कलर थोड़ा लाइट ब्राउन हुआ है अभी और थोड़ा सा ब्राउन होगल ये अभी हमारी इस स्टेज पर पहुंची है आप देख सकते हैं इसमें अब हम आदा स्पून पानी और डाल रहे हैं और इसको फिर शेक करेंगे दोस्तों ये देखिए ये त्यार हुई है हमारी काफी अब हम इसको खोल के देखते हैं कैसी बन करके आई है ये देखिए एकदम परफेक्ट एकदम लाजवा जबर दस्त बन के आई है हमारी काफी इस तरीके से तो चलिए अब हम अपना दूद गरम करते हैं और अपनी कैपेचिनो काफी बनाते हैं तो दोस्तों ये ले लिए है हमने अपना फुल क्रीम मिल्क और इसको अपनी कैपेचिनो काफी बनाते हैं तो दोस्तों दूद्ध गरम हो गया है अब हम क्या करते हैं कि इसमें से थोड़ा सा ये जो कौफी जो फिटी हुई है इसको निकाल लेते हैं ताकि हम इसको डालें उपर से अब जा रहा है ये हमारा मेसंजार में दूद्ध कौफी के अंदर गया इसको हलका सा कर दीजिए शेक ढखकन लगा करके और बाकी का दूद्ध डाल दीजिए और अब डाल दते हैं हम ये थोड़ी सी जो बची हुई हमने कौफी निकाल के रखी थी वो उपर से और इसके उपर डाली है हलका सा दूद्ध ये देखिए दोस्तों ये त्यार है हमारी गजब की कैपचीनो बहुत ही टेस्टी बनती है अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो और लास्ट में बिल्कुली ऑप्शनल है ये डाल रहे हैं थोड़ा सा इसके उपर ये कोको पाउडर इससे तो लाजवाब टेस्ट ऑड़ बिल्कुली